आचार्य चाणक्य ने नीति शास्त्र में धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, परिवार, समाज के साथ ही कई मुद्दों पर नियम बताए हैं। ये सभी नियम वर्तमान समय में कठोर भी हैं और प्रासंगिक भी, जिसमें ये भी बताया गया है कि आखिर क्यों पुरुष का अपनी पत्नी से मोहभंग होता है और क्यों वो दूसरी स्त्री के प्रति सम्मोहित हो जाता है। वाणी में मधुरता की कमी। समय के साथ साथ वैवाहिक रिश्ते में कड़वाहट की वजह वाणी की मधुरता में कमी होना होती है। ऐसे में घर की स्त्री हो या फिर पुरुष, घर के बाहर वो मधुरता तलाशने लगता है, बस यहीं से परेशानी शुरू होती है। एक वैवाहिक रिश्ते में दूसरे सुखों के साथ ही मानसिक सुख भी मायने रखता है, जिसकी कमी रिश्ते तोड़ देती है। आकर्षण की कमी। जब पति पत्नी एक दूसरे पर ध्यान नहीं देते या फिर एक दूसरे को पूरा समय नहीं देते या फिर सिर्फ एक दूसरे की कमियों को गिनाते रहते हैं, तो ऐसे में रिश्तों में खटास आने लगती है। ऐसे में पति पत्नी की जगह किसी और स्त्री की तरफ आकर्षित हो जाता है। भरोसे की कमी। वैवाहिक जीवन की सबसे बड़ी ताकत ही भरोसा है। अगर स्त्री ये भरोसा तोड़ती है तो पुरुष, और अगर पुरुष ये भरोसा तोड़ता है तो स्त्री घर के बाहर रिश्तों की तलाश करने लगती है। अपनी जरूरतों के लिए ऐसे स्त्री पुरुष एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में कहीं आगे बढ़ जाते हैं। संतान की नई जिम्मेदारी। वैवाहिक जीवन में पति पत्नी के बीच संतान के होने के बाद कभी-कभी रिश्तों में बदलाव आ जाता है। स्त्री पुरुष एक दूसरे के साथ वक्त नहीं बिता पाते हैं। ऐसे में चंचल स्वभाव वाले पुरुष घर से बाहर अन्य के प्रति आकर्षित हो जाते हैं और यहीं से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की शुरुआत हो जाती है।